Hello students, welcome to today's class. तो स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं computer science के क्वेश्चन पेपर को। मतलब कि आपका जो बोर्ड का एग्जाम हुआ है computer science का, तो उसका जो क्वेश्चन पेपर है उसको डिस्कस करेंगे, उसके जो आंसर्स हैं उनको हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को और डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन पेपर के आंसर्स को। तो यहाँ पे सबसे पहले डिस्कस करेंगे हम इस क्वेश्चन पेपर के सेक्शन ए को। तो सेक्शन ए की अगर हम बात करें तो इसमें पहले क्वेश्चन में जो है यहाँ पे ट्रू फॉल्स दे रखा है और इसमें बोला जा रहा है while defining a function in Python the positional parameters in the function header must always be written after the default parameter. कहने का मतलब ये है कि जो पोजिशनल पैरामीटर होते हैं वो हमेशा जो है डिफ़ॉल्ट पैरामीटर के बाद में लिखे जाते हैं। तो ये स्टेटमेंट जो है पूरी तरीके से गलत है। फंक्शन वाले चैप्टर में ये चीज़ मैंने आपको पढ़ाई थी कि जो पोजिशनल पैरामीटर होते हैं वो हमेशा पहले लिखे जाते हैं, डिफ़ॉल्ट पैरामीटर जो है वो बाद में आते हैं। लेकिन यहाँ पे जो है उल्टी बात बोली जा रही है कि डिफ़ॉल्ट पैरामीटर के बाद में जो है पोजिशनल पैरामीटर आते हैं। तो पोजिशनल पैरामीटर जो है हमेशा पहले आते हैं, तो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा फॉल्स। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। इसमें बोला जा रहा है the select statement when combined with dash clause returns a record without repetition. मतलब कि इनमें से कौन सा ऐसा क्लॉज है जिसमें कि जो रिकॉर्ड आते हैं वो बिना रिपीटेशन के आते हैं। तो डिस्टिंक्ट क्लॉज जो है वो बिना रिपीटेशन के जो है रिकॉर्ड्स को रिटर्न करता है। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए डिस्टिंक्ट। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की। इसमें बोला जा रहा है what will be the output of the following statement. मतलब कि यहाँ पे जो है पाइथन का स्टेटमेंट दे रखा है, तो आपसे बोला जा रहा है कि जब इसको एग्जीक्यूट किया जाएगा तो आउटपुट क्या आएगा। तो देखिए इसका जो आउटपुट आएगा वो आएगा आपका 0.0। जो सी ऑप्शन है उसका करेक्ट आंसर है। अभी किस तरीके से आएगा थोड़ा सा मैं आपको समझा भी देता हूँ। देखिए इस एक्सप्रेशन में जो ऑपरेटर के प्रेसिडेंस होते हैं उनकी अगर हम बात करें तो मल्टीप्लाई और डिवीजन का सेम प्रेसिडेंस होता है, मतलब कि इनकी जो प्रायोरिटी है वो सेम होती है। तो सेम के केस में मैंने आपको बताया है कि आप फॉलो करते हैं एसोसिएटिविटी को, और इनकी एसोसिएटिविटी होती है लेफ्ट टू राइट। तो यहाँ पे सबसे पहले आप जो है लेफ्ट वाले पार्ट को सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे लिखा हुआ है सिक्सटीन इंटू फाइव, तो सिक्सटीन इंटू फाइव हो जाएगा आपका एट्टी। इसके बाद में होगी डिवीजन, क्योंकि यहाँ पे डिवीजन ऑपरेटर लगा हुआ है। तो 80 को आप डिवाइड करेंगे 4 से, तो ये बन जाएगा 20। इस तरीके से 20 आ गया। अब इसके बाद में अगेन मल्टीप्लाई का साइन है, मतलब कि 20 की मल्टीप्लिकेशन होगी 2 से, तो अब ये बन जाएगा कितना 40। और उसके बाद में यहाँ पर डिवीजन ऑपरेटर है, मतलब कि 40 को आप 5 से डिवाइड करेंगे तो कितना बन जाएगा, ये हो जाएगा आपका 8, क्योंकि 5 8 जो होता है 40, तो यहाँ पे बन जाएगा 8। और उसके बाद में सब्ट्रैक्ट का साइन, तो 8 में से 8 माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा आपका 0। और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ आ रहा है 0.0, तो 0.0 क्यों आएगा, ये इसलिए आएगा क्योंकि यहाँ पे जब आपने डिवीजन करी होगी तो डिवीजन ऑपरेटर जो हमेशा फ्लोट में वैल्यू देता है, मतलब कि यहाँ पे सिर्फ 8 नहीं होगा, ये होगा 8.0। तो जब आप माइनस करेंगे 8.0 में से 8 तो आपका बचेगा 0.0, मतलब कि जो सी ऑप्शन है वो आपका इस तरीके से करेक्ट हो जाएगा। I hope आपको समझ में आ गया होगा। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की। ये क्वेश्चन बेस्ड है रैंडम मॉड्यूल पे। तो इस क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि जो कोड है इसको अगर आप एग्जीक्यूट करेंगे तो इनमें से कौन सा पॉसिबल आउटपुट बनेगा। तो चलिए बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए सिग्नल के नाम से एक लिस्ट है जिसके अंदर 3 एलिमेंट्स हैं।
इसके बाद में लूप चल रहा है और लूप में लिखा हुआ है for k in range two comma zero और इसके बाद में यहाँ पे माइनस वन की स्टेपिंग लगी हुई है। मतलब कि जो के वाला वेरिएबल है, इसके पास में पहले वैल्यू जाएगी टू, फिर जाएगी वन। ज़ीरो यहाँ पे नहीं जाएगी क्योंकि ज़ीरो दे रखा है अपर लिमिट में, तो आपको पता होना चाहिए कि अपर लिमिट इंक्लूड नहीं होती है। तो इस तरीके से के वाले वेरिएबल के पास में टू जाएगा, फिर जाएगा वन, मतलब कि ये लूप जो है वो आपका टू टाइम चलेगा। इसके बाद में इस लूप के अंदर लगा रखा है रैंड रेंज फ़ंक्शन और रैंड रेंज फ़ंक्शन में डाल दिया है के, मतलब कि के की जो वैल्यू आएगी उस रेंज में जो है ये rand range function value generate करके रैंडमली are वाले वेरिएबल के पास में स्टोर कर देगा। तो टू के केस में आर वाले वेरिएबल के पास जो वैल्यू होंगी वो जीरो होगी या फिर वन होगी। ये दो वैल्यू जा सकती हैं किसके पास, आर वाले वेरिएबल के पास। अब देखिए इस तरीके से हमें पता चल गया है कि यही दो वैल्यू जाएँगी किसके पास में, आर वाले वेरिएबल के पास। और यहाँ पे देखिए आर वाले इंडेक्स को ही प्रिंट किया जा रहा है। तो इससे एक चीज़ क्लियर हो गई कि आपकी जीरो इंडेक्स की वैल्यू आ सकती है और वन इंडेक्स की वैल्यू आ सकती है। जीरो इंडेक्स पे देखिए क्या है, रेड है। रेड की अगर हम बात करें किसी में फर्स्ट में आ रहा है, देखिए यहाँ पे फर्स्ट में आ रहा है, लेकिन यहाँ पे अगर हम बात करें तो देखिए ग्रीन है और ग्रीन कौन से इंडेक्स पे, ये सेकंड इंडेक्स पे है। और सेकंड इंडेक्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो आर वाला वेरिएबल है इसके पास में टू वैल्यू कभी भी नहीं आएगी। तो इसका मतलब ये हुआ जिस ऑप्शन में भी ग्रीन दे रखा है वो आपका गलत हो जाएगा, मतलब कि ये वाला गलत हो जाएगा और ये वाला गलत हो जाएगा। ग्रीन तो आपका नहीं आएगा क्योंकि टू वैल्यू जो है आर वाले वेरिएबल के पास नहीं आएगी, तो इसीलिए सेकंड इंडेक्स तो जो है वो आपका आउटपुट में नहीं आएगा। तो ये दोनों ऑप्शन जो है आपके इस तरीके से कट हो जाएँगे। बात करते हैं ए वाले की और सी वाले की, तो सी वाले में भी देखिए ग्रीन आ गया तो इसका मतलब ये भी कट हो जाएगा, बचा आपका ए। तो इस तरीके से ए वाला जो ऑप्शन है वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये एक तरीके का शॉर्टकट तरीका हो गया जिससे कि आप ऑप्शन को कट करके आंसर अपना पता कर सकते हैं। यहाँ पे येलो आ सकता है क्योंकि येलो जो है आपका वन इंडेक्स पे है तो वन वैल्यू आ सकती है आर वाले वेरिएबल की, और रेड जो है जीरो इंडेक्स पे है तो जीरो भी वैल्यू आ सकती है। और लूप आपका टू टाइम चल रहा है तो इसका मतलब जो ए ऑप्शन है वो यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। मुझे लग रहा है आप लोग को क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। क्वेश्चन नंबर फाइव में बोला जा रहा है in SQL aggregate function which will display the cardinality of a table, मतलब कि टेबल की कार्डिनलिटी यहाँ पे कौन सा फंक्शन शो करेगा। तो सम वाला फंक्शन ये काम नहीं करेगा, एबीजी फंक्शन भी काम नहीं करेगा, और सम स्टार के नाम से कोई फंक्शन होता नहीं है। इसके अलावा बचा आपका काउंट, तो काउंट से क्या होता है, काउंटिंग होती है। टोटल नंबर ऑफ कॉलम जो है आप काउंट कर सकते हैं किसी भी टेबल के। तो इसका जो बी ऑप्शन है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। क्वेश्चन नंबर सिक्स में बोला जा रहा है which protocol out of the following is use to send and receive emails over a computer network, मतलब कि कौन सा प्रोटोकॉल जो है ईमेल को सेंड या रिसीव करने के लिए यूज होता है। तो बहुत सिंपल सा इसका आंसर है, इसका आंसर हो जाएगा डी वाला जो कि है एस एम टी पी। इसकी फुल फॉर्म होती है सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। और जब मैंने आपको नेटवर्किंग वाले चैप्टर पढ़ाया था तो उसमें ये चीज़ बता रखी है, और मैंने आपको साथ साथ वहाँ पे ये चीज़ भी बताई थी कि जितनी भी फुल फॉर्म होती है वो आप लोग याद कर लेना, क्योंकि फुल फॉर्म जो है वो आपसे एग्जाम में पूछी जाती हैं। आपके इस क्वेश्चन पेपर में भी फुल फॉर्म लिखने के लिए आई हुई है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की। क्वेश्चन नंबर सेवन में बोला जा रहा है Identify the invalid Python statement from the following, मतलब कि इनमें से जो है कौन सा स्टेटमेंट जो है वो इनवैलिड है। तो पहले वाले की अगर हम बात करें तो यहाँ पे लिखा हुआ है डी इक्वल डिक्ट, डिक्ट के नाम से फंक्शन होता है, ये बिल्कुल सही है। बी वाले में ई इक्वल करके यहाँ पे कर्ली ब्रेसेस लगी हुई हैं, तो इस तरीके से ये भी सही है। इससे क्या होगा, एम्प्टी डिक्शनरी क्रिएट हो जाएगी। सी वाले की अगर हम बात करें तो ये भी सही है, इससे क्या होगा, जो एम्प्टी लिस्ट है वो आपकी बन जाएगी। लेकिन यहाँ पे जो डी वाला ऑप्शन है ये आपका गलत है, क्योंकि यहाँ पर देखिए डिक्ट लगा रखा है और इसमें जो ब्रैकेट्स हैं वो कौन सी हैं, कर्ली ब्रेसेस हैं, जबकि डिक्ट फंक्शन में जो है पैरेंथेसिस होती हैं, तो इसलिए यहाँ पे जो डी वाला ऑप्शन है वो इनवैलिड है और इसका करेक्ट आंसर जो है वो आपका डी हो जाएगा। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट की। क्वेश्चन नंबर एट में आपको इस तरीके से कोड दे रखा है और आपसे बोला जा रहा है कि इसका आउटपुट क्या आएगा। तो चलिए बात करते हैं कि इसका आउटपुट क्या आएगा। यहाँ पे देखिए माई स्टेयर के नाम से इस तरीके से एक स्ट्रिंग दे रखी है और उसके बाद में इस स्ट्रिंग की स्लाइसिंग करके एंड इसकी कॉन्केटेशन करके इसको प्रिंट कर दिया गया है। तो चलिए बात करते हैं इसका आउटपुट क्या आएगा। देखिए यहाँ पे स्ट्रिंग का नाम लिखा है और उसके बाद में कॉलन लगा के फोर लिख दिया है, मतलब कि स्टार्टिंग नहीं बताई इसने, लेकिन इसने यहाँ बताया कि कहाँ तक स्लाइस करना है, मतलब कि फोर्थ इंडेक्स तक स्लाइस करना है। तो चलिए बात करते हैं, ये हो गया जीरो, ये हो गया वन, ये टू, ये थ्री और ये फोर, मतलब कि जो अपर लिमिट अब इंक्लूड नहीं होती है, तो इसका मतलब ये हुआ एम आई एस एस इतना जो पार्ट है वो यहाँ पे आ जाएगा। तो ऑप्शंस में अगर हम चेक करें तो देखिए पहले वाले में आई भी आ रहा है तो इसका मतलब ये तो आपका गलत हो जाएगा। इसके अलावा डी वाले में भी आई आ रहा है तो इसका मतलब ये भी गलत हो जाएगा। बचते हैं ऑप्शन बी और सी, तो इसमें से देख लेते हैं कौन सा वाला सही होगा। तो यहाँ पे देखिए इसके बाद में प्लस किया गया है हैश को, मतलब कि हैश आएगा तो हैश यहाँ पे भी है और हैश यहाँ पे भी है। फिर इसके बाद में स्ट्रिंग का नाम लिखा है और यहाँ पे जो हम माइनस फाइव इंडेक्स से जो है स्टार्टिंग की है और कॉलन लगा के छोड़ दिया है, मतलब कि एंडिंग को इसने नहीं बताया है। माइनस फाइव से जो है स्टार्टिंग होगी, तो माइनस फाइव की अगर हम बात करें ये हो जाएगा माइनस वन, ये हो जाएगा माइनस टू, ये माइनस थ्री, ये माइनस फोर, ये माइनस फाइव, मतलब कि एस से स्टार्टिंग होगी। तो देखिए बी वाले ऑप्शन में एस से स्टार्टिंग हो रही है, हैश आ गया, इसके बाद में एस आ रहा है। जबकि सी वाले ऑप्शन में देखिए आई से स्टार्टिंग हो रही है तो ये आपका गलत हो जाएगा, मतलब कि जो बी ऑप्शन है वो आपका करेक्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप जो है इनवैलिड ऑप्शन को भी कट कर सकते हैं। जो बी ऑप्शन है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। I hope आपको समझ में आ गया होगा। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की। क्वेश्चन नंबर नाइन में बोला जा रहा है identify the statement from the following which will raise an error, मतलब कि यहाँ पे जो स्टेटमेंट दे रखे हैं इनमें से कौन सा स्टेटमेंट एरर देगा। तो पहले वाले की अगर हम बात करें तो यहाँ पे देखिए स्ट्रिंग है, स्ट्रिंग की मल्टीप्लिकेशन हो रही है एक डिजिट से, तो यहाँ पे जो है कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसकी रेप्लिकेशन हो जाएगी, जो ए है वो आपका तीन बार आ जाएगा। अगले वाले की अगर हम बात करें तो यहाँ पे लिखा हुआ है फाइव इंटू थ्री, तो मतलब कि मल्टीप्लिकेशन हो जाएगी। सी वाले की अगर हम बात करें तो यहाँ पे स्ट्रिंग दे रखी है और इसके बाद हम प्लस करके नंबर दे रखा है, मतलब कि एक पार्ट तो स्ट्रिंग है और दूसरा पार्ट है नंबर। तो इस केस में जो सी ऑप्शन है वो आपको एरर देगा। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, क्योंकि स्ट्रिंग और डिजिट को आप जो है ऐड नहीं कर सकते, दोनों ही पार्ट आपके स्ट्रिंग होंगे तो ज्वाइन हो जाएंगे, जैसे कि यहाँ पे डी वाले ऑप्शन में दे रखा है, ये दोनों पार्ट जो है स्ट्रिंग है तो ये ज्वाइन हो जाएंगे, डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, लेकिन जो सी ऑप्शन है वो आपको एरर देगा, तो इसीलिए इस क्वेश्चन का आंसर सी हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की। तो देखिए इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है इस कोड का आउटपुट, कि इस कोड का आउटपुट क्या होगा। तो चलिए डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पे देखिए इवेंट के नाम से एक स्ट्रिंग दे रखी है जो कि इस तरीके से है, और इस स्ट्रिंग में देखिए यहाँ पे स्पेस भी दे रखा है, और इसके बाद में इस स्ट्रिंग को स्प्लिट करा गया है, और किससे करा गया है, स्पेस से जो है स्प्लिट करा गया है। तो स्प्लिट मेथड क्या करता है, लिस्ट बना के रिटर्न करता है, जहां पे भी स्पेस मिलेगा वहां से ये एलिमेंट फॉर्म कर देगा और एक लिस्ट बना के रिटर्न कर देगा। तो बेसिकली एल के नाम से एक लिस्ट बन जाएगी। मैं आपको यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ किस तरीके से लिस्ट बनेगी। एल के नाम से जो है कुछ इस तरीके से लिस्ट बनेगी जिसके अंदर पहला एलिमेंट रहेगा जी ट्वेंटी, उसके बाद में स्पेस आया है तो स्पेस आपका गायब हो जाएगा, क्योंकि जिस चीज़ से स्प्लिट करते हैं वो चीज़ गायब हो जाती है और वहीं से जो है नेक्स्ट एलिमेंट फॉर्म हो जाता है। तो इसके बाद में जो है आपका presidency at the rate twenty twenty three दे रखा है, तो इस तरीके से ये हो जाएगा आपका दूसरा एलिमेंट, मतलब कि यहाँ पर लिख के आ जाएगा presidency at the rate twenty twenty three, ये जो है आपका दूसरा एलिमेंट फॉर्म हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से जो आपकी लिस्ट बन के इस एल वाले वेरिएबल के पास चली जाएगी। और इसके बाद में देखिए यहाँ पे इस लिस्ट को जो है स्लाइस करा गया है, और यहाँ पे देखिए स्टार्टिंग मेंशन नहीं है, एंडिंग मेंशन नहीं है, बस यहाँ पे स्टेपिंग दे रखी है। तो स्टेपिंग दे रखी है माइनस टू की, तो देखिए यहाँ पे होगा क्या, इसको मिलेगा माइनस वन, इसको मिलेगा माइनस टू, तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ जो है ये वाला एलिमेंट आएगा, क्योंकि माइनस टू की स्टेपिंग है तो आगे के लिए यहाँ पे कोई इंडेक्स नहीं है, तो इसलिए आगे ये नहीं चलेगा, सिर्फ और सिर्फ आपको ये एलिमेंट देखने को मिल जाएगा। और ये एलिमेंट आएगा लिस्ट की फॉर्म में। क्यों आएगा लिस्ट की फॉर्म में? क्योंकि जब भी आप लिस्ट की स्लाइसिंग करते हैं तो वहाँ पे लिस्ट की फॉर्म में ही जो है आपको रिजल्ट मिलता है, मतलब कि जो बी ऑप्शन है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए इसको जो है मैं आपको चला के भी दिखा दे रहा हूँ, यहाँ पे आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके से आउटपुट आ रहा है, जो कि आपका बी वाला ऑप्शन है। I hope आपको क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की। इसमें बोला जा रहा है which of the following option is correct unit of measurement for network bandwidth, मतलब कि नेटवर्क की जो बैंडविड्थ होती है वो किस चीज़ में मेजर होती है। तो ऑप्शन है केबी, बिट, हर्ट्ज, किलोमीटर। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, बिट। जो बैंडविड्थ होती है वो बिट्स पर सेकंड में होती है, तो इसलिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, बिट। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में भी जो है यहाँ पे आपसे आउटपुट पूछा गया है। तो आउटपुट की अगर हम बात करें, आउटपुट क्या आएगा, देखिए ए के नाम से यहाँ वेरिएबल है जिसकी वैल्यू ट्वेंटी है, और इसके बाद में कन्वर्ट के नाम से एक फंक्शन है जिसके अंदर एक पैरामीटर पास किया हुआ है। तो इसका मतलब ये हुआ जब फंक्शन को कॉल किया जाएगा तो एक पैरामीटर यहाँ पे पास किया जाएगा। तो देखिए कॉल यहाँ पे करा गया है, कॉलिंग में पास करा है टेन, मतलब कि इस ए वाले वेरिएबल के पास में टेन आ जाएगा। और इसके बाद में फंक्शन के अंदर एक बी के नाम से वेरिएबल है जिसकी वैल्यू है ट्वेंटी, और फिर जो है नेक्स्ट लाइन में ए के नाम से एक वेरिएबल बनाया है और इसमें जो है ए और बी की वैल्यू को प्लस कर दिया है, मतलब कि ए की वैल्यू है टेन, बी की वैल्यू है ट्वेंटी, तो ये हो जाएगा थर्टी। मतलब कि ए वाला जो वेरिएबल है यहाँ पे इसकी वैल्यू हो जाएगी थर्टी और इसके बाद में लास्ट में यहाँ पे प्रिंट कराया गया है ए को। तो इसका जो आउटपुट आएगा वो आएगा ट्वेंटी जो बी ऑप्शन है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए बहुत सारे बच्चों को यहाँ पे लगेगा कि इसका आंसर आ जाना चाहिए थर्टी मतलब कि सी ऑप्शन जो है बहुत सारे बच्चों ने लगा दिया होगा, क्योंकि उन्हें लगा होगा कि यहाँ पे जो है ए की वैल्यू गई टेन और बी की वैल्यू है ट्वेंटी तो ए की जो वैल्यू है वो हो जाएगी थर्टी तो ऐसा नहीं है, क्योंकि यहाँ पे जो ए वेरिएबल है ये लोकल वेरिएबल है, ये बाहर एक्सेसिबल नहीं होगा। जब हमने यहाँ पे बाहर प्रिंट लिखा है तो मतलब ये वाला वेरिएबल जो है एक्सेस होके आएगा, ना कि अंदर वाला। तो इस तरीके से इस वाले वेरिएबल की जो वैल्यू आएगी ट्वेंटी, ना कि इस वाले वेरिएबल की। और अगर आपको लग रहा है कि इसकी वैल्यू मॉडिफाई हो रही है तो इसकी वैल्यू मॉडिफाई नहीं होगी, क्योंकि ये बाहर दे रखा है और इस वेरिएबल का टाइप है इंटीजर, और इंटीजर कैसा होता है, इम्यूटेबल होता है, तो इसमें चेंजेस नहीं होंगे। अगर इसमें चेंजेस करने हैं आपको तो यहाँ पे जो आपको ग्लोबल कीवर्ड का यूज़ करना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए ग्लोबल कीवर्ड का यूज़ किया हुआ नहीं है, तो इसीलिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी ट्वेंटी। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, जो कि है क्वेश्चन नंबर थर्टीन। तो इस क्वेश्चन में बोला जा रहा है whether the given statement is true और फॉल्स, मतलब कि आपको बताना है ये जो स्टेटमेंट दे रखा है ये ट्रू है या फॉल्स है। तो चलिए बात कर लेते हैं। इसमें बोला जा रहा है while handling exception in Python name of exception has to be compulsorily added with except clause. कहने का मतलब ये है कि जब आप एक्सेप्शन को हैंडल कर रहे होते हैं ट्राई और एक्सेप्ट ब्लॉक का यूज करके, तो उस केस में जो है आपको एक्सेप्ट ब्लॉक में हमेशा एक्सेप्शन का नेम लिखना पड़ता है। जैसे कि हमने फाइल हैंडलिंग वाले चैप्टर में देखा था, तो उसको हैंडल करने के लिए जो हम एक्सेप्ट ब्लॉक में ई ओ एफ एरर लिखते हैं। तो यहाँ पे यही बात बोली जा रही है कि आपको उसका नेम लिखना मस्ट होता है, जो भी एरर आ रहा है उसका नेम आपको लिखना मस्ट है। तो देखिए ये जो स्टेटमेंट है वो फॉल्स हो जाएगा, क्योंकि एक्सेप्शन का नेम लिखना मैंडेटरी नहीं होता है। अगर आप चाहें तो खाली एक्सेप्ट ब्लॉक लगा के छोड़ सकते हैं, जो भी एक्सेप्शन जनरेट होगा वो ऑटोमेटिक उसको हैंडल कर देगा। ये चीज़ मैंने आपको एक्सेप्शन हैंडलिंग वाले चैप्टर में पढ़ाई है, तो मुझे लग रहा है आप लोग को समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से जो है इसका आंसर फॉल्स होगा। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की। इसमें बोला जा रहा है which of the following is not a DDL command. DDL की फुल फॉर्म होती है डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज, मतलब कि ऐसी कमांड जो कि टेबल का स्ट्रक्चर डिफाइन करें, किसी भी चीज़ का स्ट्रक्चर डिफाइन करें, डेटा में मॉडिफिकेशन ना करें, तो ऐसी कमांड्स को हम बोलते हैं डीडीएल कमांड। तो जो ड्रॉप है ये डीडीएल कमांड है, इसके अलावा जो क्रिएट है ये भी डीडीएल है, अल्टर है ये भी डीडीएल है, लेकिन जो अपडेट है ये आपकी डीडीएल नहीं है, क्योंकि अपडेट से क्या करते हैं हम डेटा को मॉडिफाई करते हैं। तो अपडेट जो है वो डीएमएल कमांड होती है, तो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा सी अपडेट। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की, जो कि फिल इन the blank है। यहाँ पे दे रखा है dash is a set of rules. देखिए सेट ऑफ रूल पढ़ के ही आपको समझ में आ जाने चाहिए कि यहाँ पे बात की जा रही है प्रोटोकॉल की, मतलब कि ऐसे क्या सेट ऑफ रूल्स हैं जिनको फॉलो करके कम्युनिकेशन होता है। तो यहाँ पे बात की जा रही है प्रोटोकॉल की, इसका आंसर हो जाएगा प्रोटोकॉल। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की। इसमें बोला जा रहा है कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, मतलब कि यहाँ पे इस तरीके से फाइल को ओपन किया गया है और ये जो फाइल ओपन की जा रही है वो टेक्स्ट फाइल है। फिर इसके बाद में बोला जा रहा है which of the following invalid statement, मतलब कि यहाँ पे सीक मेथड का यूज किया जा रहा है, तो आपको बताना है कौन सा सीक मेथड जो है गलत तरीके से यूज किया गया है। तो यहाँ पे सी वाला जो ऑप्शन है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि सीक मेथड में जो है माइनस वन का कॉन्सेप्ट नहीं होता है। माइनस वन आप इस तरीके से नहीं लिख सकते, ये आपका गलत हो जाएगा, ये आपको एरर देगा, ये आपका चल जाएगा, कोई एरर नहीं देगा।
ये भी चल जाएगा और ये भी चल जाएगा। ये माइनस वन वाले जो है ये आपको एरर जनरेट करके देगा, तो सी ऑप्शन जो है वो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 17 और 18 की, जो कि असर्शन और रीजनिंग वाले क्वेश्चन हैं। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो असर्शन दे रखा है क्वेश्चन नंबर 17 में, इसमें बोला जा रहा है CSV file is a human readable text file where each line has a number of field separated by a comma or some other delimiter। तो जो असर्शन दे रखा है CSV file के बारे में ये बिल्कुल सही है। बात करते हैं यहाँ पर रीजन की, तो रीजन में बोला जा रहा है write row method is use to write a single row in a CSV file. मतलब कि जो राइट रो मेथड होता है इसकी हेल्प से आप एक सिंगल रो को सीएसवी फाइल में राइट कर सकते हैं। तो ये स्टेटमेंट भी सही है, लेकिन जो रीजन है वो असर्शन की करेक्टली एक्सप्लेनेशन नहीं कर रहा है, तो इसलिए इसका जो आंसर है वो हो जाएगा बी, कि दोनों ही स्टेटमेंट सही है, लेकिन जो रीजन है वो असर्शन की करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं कर रहा है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 18 की। असर्शन में यहाँ पे बोला जा रहा है the expression hello dot sort in Python will give an error. मतलब कि इस तरीके से स्ट्रिंग के साथ में आप सॉर्ट मेथड को लगाते हैं तो आपको जो है पाइथन एरर देगा। तो ये बात बिल्कुल सही है, असर्शन यहाँ पे आपका बिल्कुल सही है। अगर आप इस तरीके से सॉर्ट मेथड को लगाते हैं स्ट्रिंग के साथ में तो ये आपको एरर देगा। रीजन की अगर हम बात करें तो इसमें बोला है sort does not exist as a method और function for string in Python. मतलब कि यहाँ बोला जा रहा है कि जो सॉर्ट मेथड होता है वो स्ट्रिंग में होता ही नहीं है, स्ट्रिंग में यूज इसको नहीं करते हैं। ये आपका लिस्ट में होता है, स्ट्रिंग में ये आपका नहीं होता है। तो रीजन बिल्कुल सही है और ये सही से एक्सप्लेन कर रहा है असर्शन को। मतलब कि जो आपका ए ऑप्शन है उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कि दोनों ही सही है और जो रीजन है वो करेक्टली एक्सप्लेन कर रहा है किसको, असर्शन को। तो ये हम डिस्कस कर लिया इस क्वेश्चन पेपर का ए सेक्शन। I hope आप लोग को सारे क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। अब बी सेक्शन को हम डिस्कस करेंगे अगले वीडियो में। तो स्टूडेंट आज की इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.